अगर आपने भी इस क्रिस्मस को या न्यू येर को विदेश में मनाने का मन बनाया है तो तयार रहिए मोटी जेब धीली करने के लिए घरेलो और विदेशी एलाइंस ने किरायों में बेतहाशा बढ़ो उत्री कर दी है पिछले साल के मुकाबले इस साल किराये 60 फीसिदी महंगे हो गए हैं वहीं डीजी सीय ने एलाइंस के महंगे किरायों को मौनिटर करना शुरू कर दिया है लेकिन एलाइंस पर कोई असर नहीं दिख रहा विदेश घूमना हुआ महंगा महंगा हुआ विदेशी हवाई सपर घरेलू विदेशी एरलाइंस के किराये 60 फीसिदी तक हुए महंगे अगर आप क्रिसमस और नहीं साल के मौके पर विदेशों में गूमने का मन बना रहे हैं तो आपके लिए है बुरी खबर क्योंकि विदेश जाने के लिए आपको अपनी जेब ज्यादा धिली करनी पड़ेगी सभी घरेलू के साथ-साथ विदेशी एरलाइंस ने विदेशी हवाई किरायों में साथ-विदेशी तक ही बढ़ोतरी कर दी है कल तक जहां विदेशी एरलाइंस अस्ते किराय देकर आपको आकरशित कर रहे थे वही उनसे भी अब विदेश जाना और महंगा हो गया है हवाई इंदन के दामों में बढ़ोतरी और ते वहारों के समय मांग में तेजी के चलते सभी विदेशी एरलाइंस ने हवाई किरायों में बढ़ोतरी कर दी है महंगे हवाई सफर का सलसला यही नहीं रुखने वाला महंगे किरायों के साथ साथ दिल्ली एरपोर्त सोडान बढ़ने वाले यही ओर बढ़ गई है एक दिसमबर से घरेलु यही यहीं को किरायों के अलाबा 300 रुपर बतौर अडियव देना होगा वहीं विदेशी आत्रियों पर भी किराय के अलाबा 1300 रुपे एरपोर्ट फीस का अत्रिप तभार पड़ेगा एरलाइन्स के महंगे हो चुके किरायों में DGCA ने भी कड़ी नज़र रखनी शुरू कर दी है DGCA ने साफ किया है कि घरेलू एरलाइन्स के मनमाने तरीके से किरायों में बढ़तरी को कताई बरदाश्ट नहीं किया जाएगा और किरायों की मोनेटरिंग भी शुरू हो गई है साफ है बले ही सरकार और DGCA हवाई किरायों में बढ़तरी पर नज़र बना रहे हैं लेकिन एरलाइन्स हर बार मनमाने तरीके से किराय बढ़ा कर यातलियों की हवाई यात्रा महेंगी करती आ रही है बहराल आप तैयार रहे हैं महेंगी विदेश यात्रा के लिए क्यूंकि साल आपका क्रिस्मस और न्यू येर विदेश मनाना काफी ज़्यादा जेब धेली करवाएगा अनुरांग मंखन दिल्ली न्यूस 24 झाल न्यूस 24 नजसर हर जबरकार